Hello guys, what's up? I hope you are doing well. So इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Markovnikov rule और anti Markovnikov rule के बारे में। ये रूल आप प्रीवियस क्लास में भी पढ़ चुके हैं। सो, यहाँ पर भी ये है, तो इसको हम डिटेल में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इससे पिछले वाले जो वीडियो थी गाइज, उसमें हमने देखा था कि हम किस तरह से हम किस तरह से एल्कीन्स का यूज़ करके, किस तरह से हम एल्कीन्स और हैलोजन एसिड को रिएक्ट करके हम हेलो एल्केन्स को बनाते थे, ठीक है। तो वहाँ पर मैंने आपको कहा था कि हम इस प्रोसेस को एल्कीन से किस तरह से बनाते हैं, इस प्रोसेस को आगे डिटेल में करेंगे। तो आज हम इसको साथ साथ में इसके साथ में करेंगे, इस रूल को समझते समझते। ओके, सो चलते हैं हमारे दिए हुए रूल पर, उसका नाम है Markovnikov rule. अब ये Markovnikov rule क्या है? According to Markovnikov rule, Markovnikov rule के अनुसार during the addition across unsymmetrical double bond, सबसे पहले तो आप इस अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड को समझिए, उसके बाद आपको समझ में आएगा। ओके, अब दो स्ट्रक्चर मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ। यहाँ पर मैंने दो स्ट्रक्चर बनाए, C H three and C H three, ये सी एच थ्री है। एक स्ट्रक्चर मैंने ये बनाया, एक यहाँ पर एच कर दो और यहाँ पर भी एच कर दो। एक स्ट्रक्चर मैंने ये बनाया, फर्स्ट स्ट्रक्चर ये बनाया, और एक स्ट्रक्चर मैं यहाँ पर ये बना देता हूँ, double bond C H C H three. Okay, अब ये स्ट्रक्चर नंबर टू है मेरे पास, यहाँ पर एच कर दो, यहाँ पर टू कर दो। अब इस फर्स्ट स्ट्रक्चर और सेकंड स्ट्रक्चर में आपको अंतर देखना है। फर्स्ट स्ट्रक्चर और सेकंड स्ट्रक्चर में अंतर देखिए। अगर हम फर्स्ट स्ट्रक्चर को देखें, अगर मैं यहाँ पर डबल बॉन्ड, यहाँ पर दिया है unsymmetrical double bond. Symmetric symmetrical चीज़ों का मतलब क्या होता है दोस्तों? सिमेट्रिकल चीज़ें वो वाली चीज़ें होती है जिनको अगर मैं बीच से होकर डिवाइड कर दूं, जिनको मतलब अगर मैं बीच से डिवाइड कर दूं तो वो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल, आप अपना एग्जाम्पल ले लीजिए, अगर हमें कोई बीच से काट ले तो हमारे दो इक्वल पार्ट्स हो जाएंगे। ओके, फॉर एग्जांपल हमारे पास एक स्फीयर है, ठीक है, स्फीयर को बीच में से, एग्जैक्ट बीच में से काट लो तो दो जो हाफ हमारे पास मिलेंगे वो बिल्कुल सेम होंगे। ऐसी चीज़ें जिनको डिवाइड करने के बाद वो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाती है, उनको हम कहते हैं सिमेट्रिकल चीज़ें। ओके, जैसे हमारा हैंड है, अगर हम सिंगल हैंड की बात करें, अगर हम सिंगल हैंड की बात करें तो हमारा सिंगल हैंड क्या सिमेट्रिकल है या अनसिमेट्रिकल है? सिंगल हैंड जो है अनसिमेट्रिकल है, क्योंकि अगर हम इसको बिल्कुल एग्जैक्ट बीच में से काटेंगे ना तो ये जो दोनों हाफ है, ये दोनों हाफ जो है हमारे सेम नहीं होंगे, क्योंकि एक तरफ को अंगूठा आता है और एक तरफ को अंगूठी आती है, ठीक है। तो ये अनसिमेट्रिकल है, तो ये अनसिमेट्रिकल है। सिमेट्रिकल मतलब अगर मैं उसको बीच में से, अगर हम उसे बीच में बीच में से डिवाइड कर दें तो वो दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाए, ऐसी चीज़ों को हम कहते हैं सिमेट्रिकल चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पर भी वही चीज़ है, यहाँ पर डबल, यहाँ पर कहा है हमें कि dub unsymmetrical double bond, unsymmetrical double bond.
अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड मतलब डबल बॉन्ड के दोनों तरफ, अगर मैं डबल बॉन्ड से होके इसको काट लूँ बीच से तो दोनों तरफ को क्या सेम हो रहा है। फर्स्ट वाले स्ट्रक्चर में देखिए, अगर मैं इसको यहाँ से होके काट दूँ, इसको मैं बीच में से काट दूँ, तो ये, ये वाला जो पार्ट है और ये वाला जो पार्ट है ये बिल्कुल सेम है, दोनों ये सेम है, ठीक है। इसलिए ये कौन सी एल्कीन है, सिमेट्रिकल एल्कीन है, ठीक है। ये सिमेट्रिकल एल्कीन है, या ये कहें हम ये सिमेट्रिकल डबल बॉन्ड है, ठीक है, सिमेट्रिकल डबल बॉन्ड है, क्योंकि अगर बीच में से काटूं तो दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। ओके, यहाँ पर देख लो, इधर इसको देख लो, इसको देख लो, क्या ये सिमेट्रिकल है? जी नहीं, ये सिमेट्रिकल नहीं है। अगर मैं इसको बीच में से काट लूँ, बीच में से काट लूँ, यहाँ पर सी एच थ्री बच रहा है, यहाँ पर सी एच थ्री बच रहा है, यहाँ पर दो ग्रुप बच रहे हैं, जबकि यहाँ पर सिर्फ एक ही ग्रुप बच रहा है, मतलब ये अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड है। ओके, तो यहाँ पर इस वीडियो में हम बेसिकली हमको ये नहीं देखना है, ये नहीं देखना है हमको, ठीक है, ये वाला हमको नहीं देखा, हमको ये, हमको ये वाला देखना है। हमें इस जो स्ट्रक्चर नंबर टू है इसके ऊपर अटैक करवाना है हैलोजन एसिड का। वो अटैक कैसे होगा वो हम देखते हैं, ठीक है। अभी इसको देखेंगे, इधर यहाँ देख लो इधर, तो पिछली जो वीडियो थी हमने देखा कि हम जब हैलोजन एसिड के साथ उसको ट्रीट करते थे, हैलोजन एसिड के साथ ट्रीट करते थे, पहले हम फर्स्ट एग्जांपल देख लेते हैं यहाँ पर, पहले हम बेसिक देख लेते हैं, इसका बेसिक देख लेते हैं पहले। लास्ट में ये रूल आपको लास्ट में बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, पहले आप छोटी चीज़ों पर ध्यान दीजिए यहाँ, ठीक है। पहले जैसे ये, ये मेरे पास सिमेट्रिकल था, ठीक है, ये, ये मेथड हम कल कर चुके थे। यहाँ देख लो इधर प्लस अगर मैं इसको एच एक्स दे दूँ, एच एक्स, एक्स, एक्स मतलब, एक्स मतलब क्या है, एक्स मतलब है हैलोजन। ये हैलोजन, हैलोजन का एटम, ये क्लोरीन भी हो सकता है, ये ब्रोमीन भी हो सकता है, ये आयोडीन भी हो सकता है, ये कुछ भी हो सकता है, कोई भी हैलोजन हो सकता है, ठीक है। अगर इन दोनों को मैं रिएक्ट करता था तो क्या होता था, तो क्या होता था, तो जो ये बीच वाला डबल बॉन्ड था, एक एटम इसके पास चला जाता था, एक एटम इसके पास चला जाता था। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इन दोनों को रिएक्ट करता था तो क्या बन जाता था, ये वाले तो साइड वाले तो वैसे ही रहते थे, ठीक है। बीच में है सी एच, यहाँ पर सिंगल बॉन्ड रह जाएगा, सी एच इधर हो जाएगा सी एच थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर क्या था, अगर मैं एच एक्स को, अगर मैं इसके साथ इसको रिएक्ट करता था, अगर सिमेट्रिकल है, अनसिमेट्रिकल की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ठीक है, मैं कल वाले लेक्चर की बात कर रहा हूँ। अगर हम सिमेट्रिकल को, सिमेट्रिकल डबल बॉन्ड को एच एक्स के साथ, एच एक्स मतलब हैलोजन एसिड कोई भी, उसके साथ रिएक्ट करते हैं तो ये एच और एक्स दोनों जो है पहले वाले स्ट्रक्चर में अपने आप को एडजस्ट कर देते हैं। ये कहीं भी लग सकते हैं, ये वाला एच, ये वाला जो एच है ये यहाँ भी लग सकता है, ये वाला जो एच है ये यहाँ भी लग सकता है, ठीक है। ये वाला एक्स जो है ये यहाँ भी लग सकता है, ये वाला जो एक्स है ये यहाँ भी लग सकता है, ये इनकी मर्जी है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैंने लगा दिया यहाँ पर एच, ठीक है। ये एच कहाँ से आया, ये एच इससे फर्स्ट वाले से आया। चलो मैं ऊपर की तरफ को लगा देता हूँ इसको, इसको मैं ऊपर की तरफ को लगा देता हूँ, इसको मैं ऊपर की तरफ लगा देता हूँ एच, यहाँ पर एच आ गया और इसके बाद बी आ गया, ठीक है, बी आर आ गया। तो यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं हमें हुई, यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई क्योंकि ये सिमेट्रिकल एल्कीन थी, ठीक है, सिमेट्रिकल एल्कीन थी, या ये कहें कि सिमेट्रिकल, सिमेट्रिकल डबल बॉन्ड था। जब सिमेट्रिकल डबल बॉन्ड हमारे पास होता है तो हमारे पास कोई भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती, ये दोनों जो है अपने आप को एडजस्ट कर लेते। बी आर मतलब एक्स कर दो यहाँ पर, ये दोनों आप, आपस में, ये दोनों जो है पहले वाले स्ट्रक्चर में एडजस्ट हो जाते थे। यहाँ पर कोई रूल नहीं चलता, आप एक्स यहाँ भी लगा सकते हो, आप एक्स यहाँ भी लगा सकते थे, ठीक है, आप एच यहाँ भी लगा सकते हो, आप एच यहाँ भी लगा सकते थे, ठीक है।
ये हमें नहीं देखना है, ये तो हम कल डिस्कस कर चुके हैं, हमें देखना है Markovnikov rule. अब आपको पता लग गया कि सिमेट्रिकल एल्कीन क्या होते हैं और अनसिमेट्रिकल एल्कीन क्या होते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको क्रिस्टल क्लियर क्लियरिटी हो जाएगी, आपको बस फोकस देना है, ध्यान से देखना है एक मिनट, ठीक है। अब पहले हम बना लेते हैं अनसिमेट्रिकल एल्कीन, ठीक है। अनसिमेट्रिकल एल्कीन मान लो मैंने बना दी C H double bond C H C H two और इधर कर दिया मैंने सी एच थ्री प्लस मान लो मैंने कर दिया एच एक्स कर दिया मैंने, ओके। तो रिएक्शन कैसे होगी? अगर हमारे पास सिमेट्रिकल होता, अगर हमारे पास सिमेट्रिकल होता तो मुझे पता है बस चेंज यहाँ पर आएगा, जहाँ पर डबल बॉन्ड बना है ना, जो डबल बॉन्ड बना है यहाँ वाले दो कार्बन है, इन पर चेंज होता था अगर सिमेट्रिकल हुई। एक एच यहाँ आ जाता था, एच यहाँ आ जाता था या यहाँ आ जाता था, एक्स यहाँ आ जाता था या यहाँ आ जाता था, कहीं भी आ जाता, आ जा सकते थे। लेकिन अगर अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड हुआ, अब यहाँ पर हमारे पास देखो अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड है, ये हमारे पास अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड है, ये हमारे पास अनसिमेट्रिकल, अगर मैं इसको बीच से काटूं तो दो हिस्से नहीं हो रहे, ये अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड है, ठीक है। ऐसे अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड को जब हम एच एक्स मतलब हैलोजन एसिड के साथ ट्रीट करते हैं तो क्या होता है, तो क्या होता है, ये अटैकिंग रिएजेंट है। अटैकिंग रिएजेंट मतलब अटैक करने वाला, ये एटम इस, ये जो मॉलिक्यूल है इसके ऊपर अटैक कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जब ये दो रिएक्ट करेंगे, जब हम, हमने अनसिमेट्रिकल एल्कीन ली है, ठीक है, तो जो अटैकिंग रिएजेंट है, अटैकिंग रिएजेंट जो हमारे पास है, अब आपको पता है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नाम की एक चीज़ होती है, ठीक है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है? The tendency of an atom to attract the electron towards itself, मतलब एक एटम की इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कैपेसिटी को हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ठीक है। तो यहाँ पर हमें पता है कि जो हैलोजन्स होती है उनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, इसलिए एक्स के ऊपर आ जाता है नेगेटिव चार्ज, एक्स के ऊपर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज, और एच के ऊपर क्या आ जाता है, एच के ऊपर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। एक के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, एक के ऊपर नेगेटिव चार्ज है। अब हमको पता लग गया कि किसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, किसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। अब जब हम अटैक करवाएँगे, अब रूल देखिए क्या बोला, ध्यान से इस रिएक्शन को देख के आपको समझना है। According to Markovnikov rule, Markovnikov rule के अनुसार during the addition across unsymmetrical double bond, अब देखिए यहाँ पर एडिशन कर रहे हैं हम दोनों की, ये वाला और ये वाला, दोनों की एडिशन कर रहे हैं, ध्यान से देखिएगा ऊपर। According to Markovnikov rule, during the addition across unsymmetrical bond, the negative part of the attacking reagent. अब देखिए, अब जो अटैकिंग रिएजेंट है ये वाला हमारे पास, इसमें देखिए नेगेटिव पार्ट कौन सा है, नेगेटिव पार्ट हमारे पास कौन सा है, तो नेगेटिव पार्ट हमारे पास है एक्स। एक्स है या नहीं है, एक्स है, यहाँ देखिए एक्स हमारे पास नेगेटिव पार्ट है क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा थी, ठीक है। इसके ऊपर देखिए दोबारा, According to Markovnikov rule, during the addition across unsymmetrical double double bond, the negative part of the attacking reagent attach itself with the carbon atom carrying lesser number of hydrogen atom. अब यहाँ पर इन दोनों में से, इन दोनों में से ये देखिए कि कम हाइड्रोजन एटम किसके पास है, कम हाइड्रोजन एटम किसके पास है, कम हाइड्रोजन एटम है इसके पास, इस वाले के पास कम हाइड्रोजन एटम है, ठीक है। तो क्या होगा, negative part of the attacking reagent attach itself with the carbon atom carrying lesser number of hydrogen atom, मतलब जो नेगेटिव वाला पार्ट है वो उस वाले कार्बन एटम के पास जाएगा जिसके पास कम हाइड्रोजन होंगे, मतलब ये यहाँ पर जुड़ेगा। ओके, नेक्स्ट क्या बोल रहा है, with the carbon atom carrying lesser number of hydrogen and और and the positive part attach itself with the carbon atom carrying higher number. अब इनमें से देखिए हायर नंबर किसके पास है, इसके पास है, इसके पास दो है, ठीक है, यहाँ पर दो है, ठीक है। The positive part, positive part कौन सा है, एच वाला, ये वाला पॉजिटिव पार्ट, ठीक है। The positive part attach itself with the carbon atom carrying higher number, मतलब पॉजिटिव पार्ट उसके साथ अटैच करेगा जिसके पास हायर नंबर है, ठीक है। मतलब एक यहाँ पर जुड़ जाएगा, एक यहाँ पर जुड़ जाएगा, ठीक है। अब हमको पता है कि कार्बन मैक्सिमम कितने बॉन्ड बना सकता है, कार्बन मैक्सिमम जो है फोर बॉन्ड बना सकता है, ठीक है। इसलिए यहाँ से दो डबल बॉन्ड थे ना पहले, ये डबल बॉन्ड हट जाएगा, अब डबल बॉन्ड हट जाएगा, ठीक है। जब ये हो जाएगा, जब आपस में रिएक्ट करेंगे ये ऐसा हो जाएगा, तो क्या होगा, ये डबल बॉन्ड हट जाएगा, ये डबल बॉन्ड इस तरह से हट गया, यहाँ से हट जाएगा, क्योंकि फोर बॉन्ड बना सकता है कार्बन, ठीक है। अब एक्स कहाँ पर जुड़ गया हमारा, एक्स कहाँ से जुड़ गया, यहाँ से हटके ये कहाँ आ गया, एक्स कहाँ जुड़ गया हमारा, एक्स हमारा आ गया जी, एक्स हमारा आ गया यहाँ पर, ठीक है, एक्स हमारा यहाँ पर, और एच हमारा कहाँ पर आया, एच हमारा आ गया, एच हमारा आ गया यहाँ पर, ठीक है। तो ये हमारे पास मेन प्रोडक्ट बन गया, ठीक है। तो ये हमारे पास बन गया मेन प्रोडक्ट। हालाँकि दूसरा प्रोडक्ट भी बनेगा साथ में, जो दूसरा वाला प्रोडक्ट है, मान लो ऐसा प्रोडक्ट भी बनेगा, ऐसा प्रोडक्ट भी बनेगा, ओके, ऐसा प्रोडक्ट भी बनेगा, लेकिन ये बिल्कुल स्मॉल क्वांटिटी में बनेगा, बिल्कुल ना के बराबर, ठीक है, ये बिल्कुल स्मॉल क्वांटिटी में बनेगा, ठीक है। ये वाला जो है हमारे पास मेजर प्रोडक्ट होगा, ठीक है, ये वाला हमारे पास मेजर प्रोडक्ट होगा, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा। अकॉर्डिंग टू Markovnikov rule क्या था, during the addition across unsymmetrical double bond, मतलब जब हम, जब हम अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड के ऊपर अटैक करवाते हैं अटैकिंग रीजेंट का, तो क्या होता है, तो क्या होता है, carrying the negative part of attacking reagent attach itself with the carbon atom carrying lesser number of hydrogen atom and the positive part attach itself with the carbon atom carrying higher number of hydrogen atom. So I hope guys कि आपको ये समझ में आ गया होगा। अब आपको इसको नोट डाउन करना है। और एक और बात जो मैंने अभी रिएक्शन इससे पहले बताई वो आपको नोटबुक में नोट करनी है, ठीक है, अगर आप नोट्स बनाना चाहे तो। नाउ ये तो था Markovnikov rule. अब आते हैं हम anti Markovnikov rule के ऊपर, ठीक है। अब हम बात करते हैं किसकी, anti Markovnikov rule. अब इनमें ज़्यादा कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है। अब एक बात जो आपको ध्यान में रखनी है anti Markovnikov rule में, ठीक है, Markovnikov rule में हम किसका यूज़ कर रहे थे, अनसिमेट्रिकल हेलो एल्कीन के ऊपर, अनसिमेट्रिकल, अनसिमेट्रिकल जो एल्कीन्स थी हमारे ऊपर, हमारे पास, उसके ऊपर हम किसका अटैक कर रहे थे, उसके ऊपर हम अटैक कर रहे थे हेलोजन एसिड का। हेलोजन एसिड मतलब एच आई, कोई भी ले रहे थे हम, एच बी आर भी हो सकता था, एच आई भी हो सकता था, और एटसेट्रा हाँ बस बस एटसेट्रा एटसेट्रा। सो ये हम यहाँ पर थे। According to anti Markovnikov rule, तो आपको याद याद कर रखना है जो हमारे पास anti Markovnikov rule होगा उसके ऊपर हम एल्कीन के ऊपर, अनसिमेट्रिकल एल्कीन के ऊपर इसमें हम हमेशा एच बी आर का अटैक करेंगे, बाकी किसी का नहीं, सिर्फ बी आर ही लगाना है आपको एच के साथ। पहले वाले में क्या था मार्कोविनिव में, यहाँ पर एच आई था, यहाँ पर हम कुछ भी लगा सकते थे, ठीक है, क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन इस तरह से कुछ भी लगा सकते थे, लेकिन यहाँ पर क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन कुछ नहीं लगा, यहाँ पर सिर्फ ब्रोमीन लगाना है आपको, सिर्फ बी आर ही लगेगा, क्लोरीन और बाकी आयोडीन कुछ नहीं लगाना है आपको, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है anti Markovnikov rule में, ठीक है। तो anti Markovnikov rule क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा इसको। anti Markovnikov rule क्या कहता है, according to anti Markovnikov rule, anti Markovnikov rule के अनुसार, चलो वो रिएक्शन हम पहले लिख लेते हैं, रिएक्शन हम फिर से लिखते हैं वही, इसको नोट कर लीजिएगा लीजिएगा आप। तो anti Markovnikov rule क्या कहता है, पहले हम रिएक्शन लिख लेते हैं, पहले अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड बना लेते हैं, पहले हम अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड बनाएंगे। तो C double bond C H two C H three, तो ये बना बन गया हमारे पास अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड। इसके ऊपर अगर हम एच, इसको हम अगर रिएक्ट करवाएं किसके साथ, इसको अगर हम रिएक्ट करवाएं प्लस एच बी आर. और एक बात और गाइस, एक बात और जो आपको बिल्कुल ध्यान में रखनी है, जब anti Markovnikov rule का रूल हमें अप्लाई करना है, मतलब जब anti Markovnikov rule को होने के लिए एक कंडीशन ज़रूरी है, दो कंडीशनें ज़रूरी है इसके लिए। पहली कंडीशन, इसको हमेशा एच बी आर के साथ ही ऐड करना है, मतलब अनसिमेट्रिकल एल्कीन को हमने एच बी आर के साथ ही ऐड ऐड करना है, ठीक है। और दूसरा, ये रिएक्शन हमको करना है ऑर्गेनिक परऑक्साइड की प्रेजेंस में, ऑर्गेनिक परऑक्साइड, ठीक है, यहाँ पर आप कर लीजिएगा ऑर्गेनिक परऑक्साइड, फॉर्मूला लिख लो यहाँ पर, ऑर्गेनिक परऑक्साइड, यहाँ पर आप उसका फॉर्मूला भी या उसका फॉर्मूला लिख लो ऊपर, या इसके ऊपर इसका फॉर्मूला लिख लो, C six H five, C six H five O O C six H five, ठीक है। तो ये इसका ऑर्गेनिक पेरोक्साइड का फॉर्मूला है। तो हमने क्या किया, अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड को हम कंबाइन कर रहे हैं किसके तो मतलब अनसिमेट्रिकल एल्कीन को हम कंबाइन कर रहे हैं किसके साथ, हाइड्रोजन ब्रोमाइड के साथ, in the presence of organic peroxide. जब हम ये वाली प्रोसेस करेंगे दोस्तों तो क्या होगा, पहले वाले में क्या था, पहले वाले में क्या था, Markovnikov rule के अनुसार क्या था, Markovnikov rule के अनुसार जो ये अब हमारे पास नेगेटिव पार्ट है, ये हमारे पास पॉजिटिव पार्ट है, ठीक है। Markovnikov rule में क्या था, Markovnikov rule में जो नेगेटिव पार्ट जाता था, यहाँ पर एच कर दो, एक एच और लगा दो, जो नेगेटिव पार्ट जाता था वो जाता था जिसके पास कम हाइड्रोजन एटम हुए, और जो पॉजिटिव पार्ट था वो जाता था जिसके पास ज़्यादा हाइड्रोजन एटम हुए, ओके। तो यहाँ पर ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। anti Markovnikov rule में क्या होगा, अब इसको ऊपर से पढ़ेंगे हम, ऊपर से पढ़ेंगे तो ज़्यादा क्लियर होगा। ऊपर से इसको पढ़ेंगे। According to anti Markovnikov rule, anti Markovnikov rule के अनुसार when H B R is added with the unsymmetrical L की अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड, यहाँ देखिए when H B R, ये एच बी आर है, H B R is added with किसके साथ, अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड, किसकी प्रेजेंस में, in the presence of organic peroxide, ये देखिए वो ऑर्गेनिक परऑक्साइड है, ठीक है। According to anti Markovnikov rule when H B R is added with the unsymmetrical double bond in the presence of organic peroxide, the B R, B R कौन सा है यहाँ पर, नेगेटिव पार्ट, ठीक है, the B R attach itself to the carbon atom carrying higher number of hydrogen atom. अब यहाँ पर उल्टा हो जाएगा, ठीक है, ये ब्रोमीन कहाँ चला जाएगा, यहाँ जिसके पास ज़्यादा है, ज़्यादा किसके, अब इनमें से देखो ज़्यादा हाइड्रोजन किसके पास है, इसके पास है, मतलब ये उल्टा Markovnikov rule का उल्टा होगा, ये अटैच करेगा किसके साथ, इसके साथ, ठीक है। और दूसरा आगे क्या कहता है ये rule, attach itself with the carbon atom carrying higher number of hydrogen atom, while जबकि द हाइड्रोजन एटम अटैच, मतलब हाइड्रोजन एटम जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, the hydrogen atom attach itself to the carbon atom carrying lesser number of hydrogen atom, ये उसके साथ मतलब ये पॉजिटिव पार्ट उसके साथ जुड़ेगा जिसके पास lesser number of hydrogen atom है, मतलब ये जुड़ेगा इसके साथ और ये जुड़ेगा इसके साथ, तो हमारे पास प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, तो हमारे पास प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, तो हमारे पास प्रोडक्ट बनेगा, सो बी आर कहाँ पर आ गया, यहाँ पर आ गया बी आर, ठीक है, ये बी आर लग गया यहाँ पर, ये एच कहाँ पर आ गया, एच आ गया यहाँ पर। अब हमको पता है कि कार्बन सिर्फ और सिर्फ फोर बॉन्ड बना सकता है, यहाँ पर डबल दो बॉन्ड है, मतलब एक बॉन्ड यहाँ से चला जाएगा, ठीक है, एक बॉन्ड यहाँ से, एक बॉन्ड यहाँ से हट गया, क्योंकि कार्बन हमेशा फोर बॉन्ड ही बना सकता है, ठीक है। अब हमारे पास तो देखिए प्रोडक्ट, ये बिल्कुल हमारे पास उल्टी प्रोसेस मिली, किसकी, किसकी उल्टी प्रोसेस मिली, ये वाला जो, ये वाला जो पार्ट हमने यहाँ, यहाँ पर लिखा है, ये वाला जो पार्ट मैंने यहाँ पर लिखा वो आपको यहाँ पर बनाना है, ठीक है। ये वाला जो पहले रिएक्शन जो मैंने लिखी थी वो वैसी रखनी है, और जो प्रोडक्ट है ये यहाँ पर लिखना है, ये वाला पार्ट आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो ये तो था हमारे पास मेन प्रोडक्ट, यहाँ पर भी है, ये भी हमारे पास मेन प्रोडक्ट है, पर साथ में एक प्रोडक्ट तो हमारे पास ये बना, साथ में दूसरा प्रोडक्ट भी बनेगा, ऐसा नहीं कि दूसरा वाला प्रोडक्ट नहीं बनेगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे C H three, C H, B R C H two H, ये वाला प्रोडक्ट भी बनेगा, ये वाला प्रोडक्ट भी बनेगा, Markovnikov rule वाला प्रोडक्ट भी बनेगा, लेकिन ये बिल्कुल माइनर प्रोडक्ट होगा हमारे पास, मतलब बिल्कुल कम क्वांटिटी में बनेगा। जो मेन प्रोडक्ट होगा हमारे पास वो ये वाला होगा। Okay, so anti Markovnikov rule क्या था, anti Markovnikov rule बिल्कुल उल्टा है किसका, Markovnikov rule का। Markovnikov rule में क्या था, Markovnikov rule में जो है जो नेगेटिव पार्ट है वो चला जाता था किसके पास, वो चला जाता था कम उस कार्बन एटम के पास जिसके पास कम हाइड्रोजन एटम है, एटम थे, ठीक है, और पॉजिटिव चला जाता था उसके पास जिसके पास ज़्यादा हाइड्रोजन एटम थे, ठीक है। जबकि anti Markovnikov rule में क्या है, anti Markovnikov rule में हम क्या कहते हैं, जब हम when जब हम क्या करते हैं, जब हम एच बी आर को जो है अनसिमेट्रिकल डबल बॉन्ड के साथ ऐड करते हैं in the presence of organic peroxide, तो क्या होता है, Markovnikov rule का बिल्कुल उल्टा, मतलब जिसके पास पॉजिटिव चार्ज है, जिसके पास नेगेटिव चार्ज है वो चला जाएगा उस कार्बन के एटम के पास जिसके पास ज़्यादा होंगे hydrogen atom, and vice versa. Okay, so I hope you enjoyed the lecture. Thank you, thank you.